अमरिसर में केंदर सरकार द्वारा फूड परसेसिंग के लिए दी जा रही योजनाओं के बारे में एक विश्रित जानकारी देने के लिए एक विशेश सेमिनार का आयोजन किया गया इस मौके पर केंदरिय फूड प्रोसेसिंग मंतरी हरसिमरत कौर बादल विशेश रूप से अमरिसर में पहुंची इस मौके पर अमरिसर तरंतारन और गुर्दासपुर से विधायकों को अमतरित किया गया पत्रकारों को संबोदित करते हुए हरसिमरत कौर ने कहा कि पूरे देश में नए स्किल सेंटर खोलने के लिए 74 आवेदन आए हैं और उनमें से 17 नए फूड पार्क सेंटर का आयोजन किया जा रहा है इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जागुता अभियान के लिए कॉलजियों के अंदर भी नए सेंटर बनाए जा रहे हैं स्कीम दे बारे समझाना चांदी हैं ताकि वो अपने कॉंसिट्यूंसी चे जाके देख सकन कि ओ कि इस गल दा फैदा ले सकते ने एहो जी मिनिस्ट्री हैगी कि जे एदा फैदा लिपता जाए एक पासे किसाना नो बहुत वड़ा फैदा होगा क्योंके फूड प्रसेसिंग फूड दे बिना नहीं हो सकती फूड उगांदा कौन है किसान उगांदा हैगा जिननी प्रसेसिंग तरफ्की करोगी उनना किसान अग्गे वदूगा दूजी गल एधे नाल प्रसेसिंग दे आंधे नाल जितें इंडस्ट्री सेट होगी विपारी नो भी फैदा उद्योग पतिया नो भी फैदा होगा एधे नौक्रियां दे साधन भी पैदा होगी तीजी गल कि ведь इस इंडस्ट्री नो मैं चान्दिया कि किसे किसी तरह कोई इंसेंटिव देके एना नो दिता जाए कि वाद तो वाद लोका नो तुसी ट्रेनिंग दो आज साधी नौजवान बच्चे जड़े खेतां चे कम नहीं करना चांदे कि पहला मकसद फूड प्रोसेसिंग दा है कि जो किसान उगा रहे है ओ दे उते वैल्यू एडिशन कर दिता जाए ताकि वो कुछ होर कमा सके अपने आम जड़ा उगाम दा कर ले हो जाके मंडी चे ना बेचे लेकिन आप उस अपने प्रोड्यूस दा वैल्यू आड करके वो दो पैसे चार पैसे होर कमा सके तो इना प्रोसेशिंग अंडस्ट्री जे स्किल किता जाए ताकि साढ़े किसान दे बच्चे हों या पड़े लिखे नौजवान हों ओ पिंडा नू कठे करके के हो जो प्रोसेशिंग दा कोई युनित लांज जिदे नाल उना पिंडा चे ते लोका दी आमदन वद सके। तो कई तरीके नाल ए प्रोसेसिंग अंडस्ट्री फैदा कर सक दी है। जिते एक पासे वेस्टेज रुकूगी क्योंके कई बारी होंदा है तुसी देख देओ कि बहुत जब जादी सब्जियां ते फाल जद उनादा सीजन होंदा है बहुत किसान नों कई बारी अपना मुल भी नहीं मिलदा मंडियां चे जाके ते वो सड़कां चेहीं सट देंदा है। जे सड़कां दे सिटन दे बजायों प्रोसेसिंग इंडस्ट्री लेके उन्हों प्रोसेस कर लें दी एक तो होना दी वेस्टेज रुक दी जद वेस्टेज र लोका ने पंजाब सरकार ने मेंनों पेजना होंदा है कि साड़े आ लोका ने अपलाई कीता सनुदे पूरी फ्लेक्सिबिलिटी सूबे दी सरकार दे कोल हैगी कि ओ अपनी टेक्नोलोजी अपग्रेड करन वास्ते किसे नों देना चान दे कोई नवी चीज लगाने वास्त देना चान दे कोई कोर्स बचिया नों इंपार्ट करन वास्ते ट्रेनिंग स्किल करी मर्दी वाक सारी फ्लेक्सिबिलिटी है थे मांग होए और थे खुले लेकिन साड़े डिपार्टमंट तो जड़े एक्जिस्टिंग कॉलेजेज ने कोसे वास्ते भी ग्रांट कृती ज इस मौके पर जब उनसे राजनेतिक सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि अकालिदल और भाजपा एक थे एक हैं और एक ही रहेंगे जो कुछ लोग इस गड़बंदन को तोड़ने की बात कह रहे हैं उसमें उनका अपना ही कुछ स्नीजी स्वार्थ हो सकता है और वो केंद कोई misconception create की जा रही है वो vested interest के लिए कोई लोग कर ले होंगे मैं central government का हिस्सा हूँ मैं top leadership के बीच में बैठती हूँ उनके मन में कोई मन वटाव नहीं है अकाली दल और बाजपा ऐसे है ऐसे थी और ऐसे ही रहेगे